नमस्ते दोस्तों। वेल अपनी जो ये बलेनो कार है उसमें Parking Sensors कहाँ से ऑन करते हैं और Intersection Sensor क्या होता है, इसके लिए एक मैंने छोटा ट्यूटोरियल वीडियो बनाया है। तो फटाफट से अपने एमआईडी क्लस्टर की ओर बढ़ते हैं। वहाँ पर पहले तो हमें जो हमारा जो ये राइट नॉब है उसको थोड़ी देर प्रेस करके रखना है। इस तरह से आप दो से पाँच सेकंड जैसे ही प्रेस करके रखोगे तो आपके सामने ये सेटिंग का मोड ओपन हो जाएगा। उसमें आपको नेक्स्ट पेज पर आ जाना है, यानी आपको ये नॉब है उसको क्लॉकवाइज घुमाना है। जैसे ही आप क्लॉकवाइज घुमाते हो तो वो जो सेटिंग का जो ऑप्शन है वो नीचे की ओर बढ़ता रहता है। नेक्स्ट पेज में आ जाना है। वहाँ पर हमें जो ये फिफ्थ नंबर का जो ऑप्शन है डिस्प्ले आइटम, उस पर हमें जाना है और उस पर हमको क्लिक कर देना है। अंदर जाते ही हमको नेक्स्ट पेज पर जाना है। यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं, car colour, calendar display, calendar form, fuel history, motion history, idle display, idling, warning. और नेक्स्ट पेज पर जैसे ही हम पहुँचते हैं तो एक Parking Sensors और Intersection Sensor का हमको ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों ये Parking Sensors वाला जो ऑप्शन है उसको हमको क्लिक करना है उस पर, और उसके बाद हमको अभी देख रहे हैं आप मेरी Car में ये डिस्प्ले ऑफ है, ठीक है, और इसको मुझे ऑन कर देना है और ये सक्सेसफुल सेटिंग हो गया है, ठीक है। आ, उसके बाद मुझे आ जाना है Intersection Sensors में, ये भी अभी ऑफ है, उसको मुझे कर देना है ऑन, ठीक है। दोस्तों इसका एक्चुअल यूज़ क्या है ना उसके बारे में बात करूँ तो पहले तो हम आ जाते हैं बाहर की ओर, बैक में चले जाएंगे, उसके बाद राइट नॉब, राइट राइट और ये बैक। ये हम आ गए अपने एमआईडी के आ, मेन जो हमारी जो डिस्प्ले है उस पर हम आ गए हैं एमआईडी क्लस्टर में। अब जैसे मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, ठीक है, आप देख सकते हो, और अभी मैं रिवर्स गियर में डालता हूँ गाड़ी को। देखिए दोस्तों अपने जो पीछे के जो जो सेंसर्स है पार्किंग के वो ऑन हो गए और आपको गाइड कर रहे हैं यहाँ से, ठीक है, कि आपकी गाड़ी के पार्किंग में कहाँ कहाँ पर ऑब्जेक्ट्स वो सेंस कर रहा है, ठीक है। और उसी के साथ अपनी गाड़ी जो है वो है अल्फा मैनुअल ट्रांसमिशन की गाड़ी है। तो आप यहाँ पर 360 डिग्री कैमरा है, तो यहाँ पर भी आप वही चीज़ आप देख सकते हो। वैसे हमारी डिस्प्ले में ये फंक्शन अवेलेबल है, लेकिन जो बेस मॉडल है सिग्मा एज वेल एज उसके ऊपर का मॉडल है डेल्टा, उसमें 360 डिग्री कैमरा नहीं होता है, ठीक है। तो उस टाइम पर ये फंक्शन काफ़ी आपको एमआईडी क्लस्टर में ही आपको आगे पीछे का चारों तरफ का क्या है कि एक पूरा जजमेंट यहीं से आपको मिल सकता है एमआईडी क्लस्टर में। तो ये Parking Sensors मेरे हिसाब से ऑन ही रखना है हमें। जनरली क्या दोस्तों अपने इंडिया में पार्किंग की ऑलवेज क्या है कि स्केर्सिटी रही है, समस्या ही रही है। तो गाड़ी को हम ऐसे दबा के पार्क करने के लिए ही हम कोशिश करते हैं और वहीं पर क्या होता है कि हमारे जो बम्पर्स के चारों कॉर्नर है या फिर अपने जो दरवाजे साइड है वहीं पर छोटे छोटे स्क्रैचेस लग जाते हैं दबा कर या काफ़ी चिपका कर पार्क करने की कोशिश करते हैं उसमें, ठीक है। तो ये Parking Sensors अपनी गाड़ी में हमेशा हमको ऑन रखना है। जो मेरी गाड़ी में ऑफ था वो मैंने ऑन कर दिया है। और दूसरा जो एक ऑप्शन मैंने आपसे शेयर किया था Intersection वाला, जिसको ऑफ था वो डिस्प्ले पर मैंने ऑन कर दिया है। उसका क्या एक्चुअल यूज़ है उसके बारे में मैं आपसे स्क्रीन पर शेयर कर रहा हूँ कि अगर हमने गाड़ी में क्या है कि लोकेशन सेट कर लिया है, ठीक है, अपने डायरेक्शन गूगल मैप की मदद से, तो वहाँ पर हम क्या है कि भाई ड्राइविंग कर रहे हैं और जो हमारा जो नेक्स्ट जो टर्न है या फिर आगे सर्कल आ रहा है, मैं आपसे स्क्रीन पर शेयर कर रहा हूँ उसके फुटेज। तो उस टाइम पर हमको जो हमारा एम I D cluster है उसी में गाड़ी हमको हिंट कर देगी कि भाई आपको 500 मीटर से फिर लेफ़्ट जाना है या फिर राइट जाना है, या फिर आगे सर्कल आ रहा है वहाँ से आपको राइट जाना है या फिर लेफ़्ट जाना है या फिर सीधे ही चले जाना है। तो आपको गूगल मैप में जो आपने लोकेशन सेट किया है उसको आपको गाड़ी के एम I D cluster में ही आपको दिखा देता है कि भाई आपको आगे से कहाँ जाना है, वो डायरेक्शन आपको दिखा रहा है, उसको Intersection Sensor बोलते हैं। तो वो भी आपको अपनी गाड़ी में ऑन रखना है, ठीक है। और दोस्तों अगर वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स फैमिली में ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आप वीडियो को लाइक करते हो और चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है कि भाई चलिए अच्छे कंटेंट बनाऊँ और आपसे शेयर करता रहूँ। तो प्लीज़ ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, stay happy and healthy and thanks for the watching दोस्तों।